हिमाचल सरकार में सीनियर मिनिस्टर सुरेश भारद्वाज इन दिनों दिल्ली में हैं, हम उनसे बात करेंगे। सर, राजधानी दिल्ली में आप हैं, सरकार से भी बात हो रही है, संगठन से भी, क्या कुछ इस दौरे का उद्देश्य रहा?
देखिए, मुख्य रूप से Himachal Pradesh में स्मार्ट सिटी में दो शहर हैं, शिमला और धर्मशाला। 31 मार्च को उसके सारे जो टेंडरिंग प्रोसेस है, काम सौंपने का काम है, वो समाप्त हो रहा है। और कुछ और अन्य हमारी योजनाएं हैं, अमृत मिशन के अंतर्गत है, और इसी में फंडिंग पैटर्न पर जो है तो वो जो सेंट्रल मिनिस्टर हैं अर्बन डेवलपमेंट के सरदार हरदीप सिंह पुरी जी, उनसे जो है वो मिलने का समय तय हुआ था। तो मुख्य रूप से तो मैं उसी का, कारण से आया हूँ, लेकिन क्योंकि हमारे प्रदेश से जो है वो राज्यसभा के सांसद हैं और साथ ही आजकल हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं जगत प्रकाश नड्डा जी, तो कोई भी Himachal Pradesh से जो है वो आएगा तो निश्चित रूप से जो है वो नड्डा जी से मिलेगा ही मिलेगा। तो इसलिए जो है वो कुछ हमारी कोऑपरेटिव की भी हमने जो है वो एफ पी ओस इत्यादि बनाई हैं और एक नया कोऑपरेटिव सेक्टर में जो है वो Himachal Pradesh में एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं।
सर, पांच राज्यों के चुनाव खत्म हो गए हैं और अब नजरें हिमाचल पर हैं और इस बार चर्चाएं भी बड़ी जल्दी शुरू हो गई हैं। आप किस तरीके से देख रहे हैं, क्योंकि जो परंपरा वहां पर रही है हर बार बदलाव की, उसके इतर इस बार आपको क्या लग रहा है?
देखिए, परंपरा तो उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में भी थी, तो वहाँ पर भी ये इस बार जो है वो फेल हुई हैं। तो Himachal Pradesh में तो निश्चित रूप से जो है फेल होगी। इस बार पुनः Himachal Pradesh में भारतीय जनता पार्टी रिपीट करेगी।
सर, नए विकल्प की बात हो रही है हिमाचल में और पंजाब में एक प्रचंड बहुमत से Aam Aadmi Party की सरकार बनी। वो कह रहे हैं पंजाब से बहुत सारी लगती हुई सीटें हिमाचल की हैं, दिल्ली के मुख्यमंत्री वहां रोड शो करने जा रहे हैं, वो कह रहे हैं बड़ी ज्वाइनिंग भी हम कर, लगातार करवा रहे हैं और उन्होंने अपने एक बड़े मंत्री को वहां का इंचार्ज भी बनाया है। विकल्प की बात हो रही है।
देखिए, हर एक आदमी को लोकतंत्र में किसी भी स्थान पर जो है वो वोट मांगने का, चुनाव लड़ने का जो है वो अधिकार होता है। तो उसमें जो है वो दिल्ली के मुख्यमंत्री भी हिमाचल जाकर के जो है वो वोट मांगना चाहते हैं तो उनका वहाँ स्वागत है। लेकिन दिल्ली और Himachal Pradesh में जो है वो दिन रात का अंतर है। दिल्ली एक नगर है, शहर है, आबादी यहाँ की शायद 2-3-4 करोड़ होगी, लेकिन Himachal Pradesh जो है वो 70 लाख की आबादी वाला एक प्रदेश है, लेकिन उसका क्षेत्रफल जो है वो शायद बहुत बड़े बड़े राज्यों से, पंजाब हरियाणा से भी बड़ा है। तो इसलिए Himachal Pradesh में स्थितियां अलग हैं, पंजाब में अलग थी, दिल्ली में अलग थी। अभी पंजाब का भी मालूम पड़ जाएगा, क्योंकि दिल्ली में जो है वो जीएसटी सरप्लस स्टेट है, पंजाब जो है वो तीन लाख करोड़ के जो है वो कर्ज में जो है वो डूबा हुआ प्रदेश है। अब वहाँ पर काम करना और दिल्ली में काम करना उसमें अंतर है और Himachal Pradesh तो इन दोनों से जो है वो बिल्कुल भिन्न है।
बहुत बहुत धन्यवाद। सुरेश भरद्वाज हमारे साथ थे, Himachal Pradesh में सरकार में सीनियर मंत्री, वरिष्ठ भाजपा नेता, तमाम विषयों पर अपनी प्रतिक्रिया रख रहे थे। कैमरामैन आदित्य पांडे के साथ Varun Goyal, MH One Prime, Delhi.